दिव्या का गेम देखकर डर गई थी Nia Sharma. जी हाँ, प्रतीक से बात कर करके बता रही हैं कि किस तरीके से दिव्या का गेम देखकर वो काफी डर गई थी और सोच रही थी कि इससे कॉम्पीट करना पड़ेगा तो उनके लिए काफी ज्यादा मुश्किलें खड़ी हो जाएंगी, because she is out there, she knows what to do and when to do. क्या बोल रही है निया, जानते हैं इस वीडियो के अंदर। हेलो दोस्तों, लीसा गंगवानी। Nia Sharma ने कर ली है bigg boss हाउस में स्मैशिंग एंट्री और उसी के साथ जो है उन्होंने कई सारी बातें भी लोगों के साथ, घर वालों के साथ करना शुरू कर दी हैं, जिसमें से एक बड़ी बात यह है कि वो दिव्या के साथ कनेक्शन भी बनाना चाहती हैं और कहीं ना कहीं दिव्या से एज अ कंटेस्टेंट डर भी गई थी। निया बता रही हैं जब उन्होंने शो देखना शुरू किया तो वो दिव्या को देखकर एकदम डर सी गई थी, because she was shocked to see how divya is playing the game so well. उनको गेम के बारे में सब कुछ बहुत अच्छे से पता है, उन्हें ये पता है कि किस तरीके से कौन सी चीज कब कहाँ कैसे बोलनी है, कैसे करनी है। She knows how to entertain the people, she knows how to take on fight, she knows what can be predictable and what can be interesting for the viewers. और ये सारी चीजें जब वो जानती हैं तो वो जो है बहुत अच्छी एक अमेजिंग प्लेयर बन जाती हैं घर के अंदर और उनका गेम सभी को घर के बाहर पसंद भी आ रहा है। ये सारी चीजें निया प्रतीक को बताते हुए बता रही थी कि किस तरीके से दिव्या, अ, रियलिटी शोज कर चुकी है या फिर इस तरीके के रियलिटी शोज का हिस्सा रह चुकी है, वो दिखता है जिस तरीके से वो गेम खेलती है या वो जिस तरीके से अपने आप को प्रेजेंट करती है। So everybody is really liking divya outside. उनका जो है बहुत गेम पसंद किया जा रहा है और उनका गेम बिल्कुल भी प्रिडिक्टेबल नहीं है, मतलब समझ में नहीं आता है कि अगला दिव्या क्या कर जाएंगी या फिर अगला दिव्या किसके साथ कनेक्शन बना लेंगी या फिर अगला दिव्या जो है किसके साथ दोस्ती करेंगी या किसके साथ दुश्मनी करेंगी। जैसे शमिता के साथ उनकी दोस्ती थी लेकिन फिर उन्होंने इस तरीके से दुश्मनी की है कि अभी तक गांठ बांध कर रखी हुई है। So somewhere Nia Sharma is also liking divya Agarwal's game but also is scared of divya Agarwal seeing her game. तो भाई आप लोग क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में जल्दी से लिख दीजिए कमेंट सेक्शन में। बाकी मैं चैनल के साथ जुड़े रहिए और भी खबरें हैं लगातार ऐसे ही आप तक पहुंचाते रहेंगे।